दोस्तों, अगर आपने Himachal Pradesh police constable recruitment 2021-22 के लिए फॉर्म फिलअप किया है तो ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। ध्यान देना, वीडियो को लास्ट तक देखना। पहली बार जुड़े हमारे चैनल के साथ तो सब्सक्राइब जरूर करो, बेल आइकन को प्रेस करो और free of cost study material के लिए हमारा TELEGRAM चैनल ज्वाइन कर लेना, 95 HP STUDIES। Description box में भी आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आप देख लेना। तो चलिए देखते हैं ये नोटिफिकेशन है क्या। हम दोस्तों ऑफिशियल पेज के ऊपर हैं एचपी पुलिस, ठीक है, हिमाचल प्रदेश पुलिस का जो ऑफिशियल पेज है, तो इसमें लिखा गया है हिमाचल प्रदेश पुलिस में 1334, जिसमें 932 पुरुष और 311 महिलाएं तथा 91 ड्राइवर पुरुष आरक्षियों के लिए रिक्त पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन दिनांक 1 अक्टूबर 2021 से लेके 31 अक्टूबर 2021 सुबह 8 बजे तक मांगे गए थे। आपको बता दें, जिसके लिए आज दिनांक 31 अक्टूबर सुबह 8 बजे तक एक लाख सतासी हज़ार तीन सौ ग्यारह कैंडिडेट्स ने आवेदन किया है। तो अब कंपटीशन आप थोड़ा सा एनालाइज कर सकते हैं। ऑलरेडी आरक्षण जो है एक या दो सालों का एक्सटेंड किया हुआ है हर एक कैटेगरी में, तो और भी ज़्यादा कंपटीशन बढ़ेगा। इस हालात में आपको क्या करना है, अब दोस्तों आपको फिजिकल एब्सेंसी टेस्ट या फिर फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट की अच्छे से तैयारी करनी है। अगर हाई जंप में आप बाहर होते हैं तो उसकी तैयारी करो अच्छे से, लॉन्ग जंप में आप बाहर होते हैं उसकी तैयारी करो, अगर रनिंग में आप बाहर होते हैं तो उसकी तैयारी करो अच्छे से। और ये मत भूलिएगा कि 70 से 80% जो स्टूडेंट्स हैं, एस्पिरेंट्स हैं, कैंडिडेट्स हैं, वो बाहर होते हैं रिटन टेस्ट में। तो रिटन टेस्ट की अच्छे से तैयारी करो। आप सभी के लिए हमने ऑलरेडी कोर्सेज जो हैं लॉन्च किए हुए हैं, काफ़ी स्टूडेंट्स ऑलरेडी रजिस्टर हो चुके हैं और अच्छे से तैयारी कर रहे हैं। तो आप भी व्हाट्सएप करके पूरी जानकारी ले लेना कोर्स की, जो भी आपको चाहिए हो सब कुछ मिल जाएगा। हमारी खासियत ये रहती है दोस्तों, हम बहुत ही कम प्राइजेज़ में आपके लिए क्वालिटी लेके आते हैं। पिछले भर्ती की बात करें 2019-20 की, तो उसमें भी हमारे 100 के आसपास एस्पिरेंट्स जो हैं, स्टूडेंट्स जो हैं, वो सेलेक्ट हुए हैं। अभी भी वो वर्किंग हैं एचपी पुलिस डिपार्टमेंट में या फिर अदर एग्ज़ाम्स को वो क्रैक कर चुके हैं और अपना डिपार्टमेंट चेंज कर चुके हैं। तो nine eight one six four zero one seven six seven एक बार मैसेज ज़रूर कर लेना अगर कोर्स की जानकारी चाहिए हो तो भी। अगर कोई अदर आपकी क्वेरी, कोई क्वेश्चन या फिर कोई डाउट हो तो आप ज़रूर मैसेज करके बताइए। जुड़े रहो हमारे साथ। जय हिंद, जय हिमाचल।